कि हलो गईज़ वेलकम बैक टु माइच चैनल प्लस माइनस मैट सु अर आज का कुष्चन है find the common difference of an AP whose first term is 5 and the sum of first 4 terms is half the sum of next 4 terms तो हमें common difference निकालना है AP का जिसकी first term है 5 तो यानि कि हम A1 मान लेते हैं 5 और common difference को D लेक्ट कर लेते हैं और दे रखा है कि sum of first 4 terms है तो first 4 terms हो जाएंगी तो first term तो हमारे पास given है 5 next term हो जाएगी 5 plus D और फिर 5 plus 2D and then 5 plus 3D तो first 4 terms तो यह निकल गए अब हमें next 4 terms निकाल लिए next 4 terms हो जाएंगी 5 plus 4D 5 plus 5D 5 plus 6D और 5 plus 7D अब हमें दिया होए question में कि यह sum of first 4 terms है वो half है next 4 terms के तो मतलब sum of 4 terms हो जाएगा 5 plus 5 plus D plus 5 plus 2D plus 5 plus 3D is equal to यह जो next 4 terms है इनका half के एक वाल है तो यानि कि यह हो जाएगा 5 plus 4D plus 5 plus 5D plus 5 plus 6D plus 5 plus 7D divided by 2 तो इसको प्लस करेंगे यह तो हो जाएगा 20 plus 6 plus 5 11 plus 4 15 और 15 plus 7 22 22D upon 2 तो इसको डिवाइट करेंगे पहल तो इसे लिख देते हैं 20 plus 6D is equal to यह डिवाइट करेंगे तो यह जाएगा 10 plus 11D और यहां से D की value निकालेंगे हम तो 6D इदर जाएगा 10 यह तरह आजाएगा तो 20 minus 10 is equal to 11D minus 6D 20 minus 10 हो जाएगा 10 is equal to 11 minus 6 5D और D की value आजाएगी 10 upon 5 यानि की 2 तो और हमें common difference निकालना था और D की value आजाएगी 2 तो hopefully आपको question समझा आगया हो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भिलें थैंक्स पर वाचिए